एक गलती ने 25 कमरों वाले बंगले और साथ लगजरी कारों के मालिक भगवान दादा को कर दिया था कंगाल, चौल में हुआ था उनका निधन भारत के पहले डांसिक सूपर स्टार माने जाने वले भगवान दादा की 109 जैनती अभी आकर गई है एक अगस्त 1913 को अमरावती में जन्मे भगवान दादा का असली नाम भगवान आबाजी पालव था उन्हें प्यार से लोग सिर्फ भगवान भी बोला करते थे, लेकिन जितनी भगवान दादा की लोग प्रियता थी, उतनी ही डड़ भरी उनकी कहानी है गरीबी से अमेरी तक का सफ़र तै करने वाले भगवान के पास कभी समंदर किनारे आलिशान बंगला हुआ करता था सब्ता के दिन के हिसाब से उनके पास साथ कारे थी, लेकिन जहां उन्होंने अंतिम सांस ली वह एक चौल थी आईए हम आपको ये बताते हैं भगवान दादा गरीब से अमीर और फिर गरीब कैसे बने भगवान दादा के पिता मुंबई के एक टेक्स्टाइल मिल में काम करते थे उन्होंने खुद भी इसी मिल में मजदूर के रूप में काम किया लेकिन वे सिनेमा को लेकर जुनूनी थे उन्होंने साइलेंट फिल्मों में छोटी छोटी भूमिका से अपने एक्टिंग की करियर की शुरुवात की मूख फिल्म क्रिमिनल से पड़्दे पर कदम रखने वाले भगवान दादा कॉमेडी के बेताज बाजशा बन गये भगवान दादा की कड़े महनत रंगलाई लोग उनके काम करने के तरीके से प्रभावित होते थे आम लोगों खास कर मज़दूरों के बीच उनके द्वरा निभाय गए साधारन किर्दार काफी पॉपुलर होए इसके बाद भगवान दादा ने अपनी फिल्मे बनाने का निर्णे लिया भगवान दादा ने जागरती पिक्चर्स नाम से खुद का प्रोडक्शन हाउस शुरू किया और फिर 1947 में उन्होंने चेमबूर में जागरती स्टूडियो बनाया उन्होंने फिल्म अलबेला का निर्देशन और निर्मान किया जो की सूपर डूपर हिट रही फिल्म पचास सब्ता से ज्यादा सिनेमा घरों में चली इसके गाने शियोला जो भड़के और भोली सुरत तिल के खोटे इतने लोगप्रे हुए कि आज भी लोग इन्हें सुनना पसंद करते हैं भगवान दादा को सफलता और शोहरत मिलती जा रही थी उन्होंने मुंबई के पौश इलाके में सी फेसिंग बंगला खरीद लिया जिसमें 25 कमरे थे इतना ही नहीं उनके पास साथ लगजरी कारे भी थी और वे सब्ता के हर दिन बदल बदल कर उनका इस्तेमाल किया करके थी वक्त ने करवट ली भगवान दादा ने अलबेला के जादू को फिर से भिखेडने के उदेश से लबेला और जमेला नाम की फिल्में बनाई जो की बुरी तरफ फ्लॉप हो गई फिर सहमे हुए सपने आई जो पहले शो में ही फेल हो गई फिर भगवान दादा किशोर कुमार के साथ हस्ते रहना कर निर्मान करने लगे उन्होंने इसके लिए भी भारी पैसा लगाया पत्ने के गहने गिर्वी रख दिये और पूरी जमापुंजी इस पर खर्च कर दी लेकिन दोनों के बेच कुछ मत भेदाया और भगवान दादा को यह फिल्म बीच में ही बंद करनी पड़ी भगवान दादा के कई दोस्त थे जो उनके खर्चे पर पार्टी करते थे शराप पीते थे धीरे धीरे उन्होंने भी उनका साथ छोड़ दिया आर्थिक तंगी से जूज रहे भगवान दादा को अपना बंगला और कारे पांच दसट तक फिल्म इंडस्ट्री पर राज और छेसू से ज्यादा फिल्मे करने वाले भगवान दादा का निधन चार फरवरी 2002 को दादार के एक चौल में गरीबी से लड़ते हुए हुआ बताया जाता है कि जिन्देगी के अंते कुछ सालों में उन्हें सीने आर्टिस्ट एसोसियेशन और इंडियन मोशन पिक्चर्स प्रोड्यूसर्स एसोसियेशन की ओर से तीन हजार और पांच हजार रुपे का भुकतान किया गया था हमारे साथ बने रहें बॉली हुट की अन्य दिल्चस खबरे जाने के लिए तब तक के लिए नमस्कार